हम हमारे Dogs से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं और उनकी अलग अलग तरह से केयर करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे beahviour आप देखते होंगे जिस पे आपको काफ़ी ज़्यादा हंसी आती होगी या कई बार ऑकवर्ड भी लगता होगा। तो इन्हीं beahviour के बारे में आज हम जानेंगे। तो ज़रूर से इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ अपने Dog ब्रीड के बारे में जानने मिलेगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, लाइक और शेयर अभी कर दीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो नंबर 1 पे बढ़ते हैं, why dog kick their leg when you scratch their belly. आपने कई बार नोटिस किया होगा कि आप अपने Dog ब्रीड की जब भी बेली पे अपने हाथ से स्क्रैच करते हो तो वो उसका जो बैक साइड का लेग है वो उसको किक करना स्टार्ट कर देता है। तो आपने सोचा होगा कि उसे गुदगुली होती है या इस क्यों होता है ऐसा, तो ये रहा उसका रीज़न। ये रिएक्शन एक इनवॉलंटरी रिएक्शन है जिसको हम स्क्रैच रिफ्लेक्शन बोलते हैं। यानी जब भी हम हमारे Dog ब्रीड की बेली पे स्क्रैच करते हैं, आप एक नर्व्स को एक्टिवेट कर देते हो जो Dog की स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट होता है, और ये जो नर्व्स है वो Dog की लेग की मसल को मैसेज भेजता है कि करे, जैसे कि कोई भी इरेशन हो रहा होगा या फिर खुजली हो रही होगी, उससे आराम पाने के लिए। तो कई लोग समझते होंगे कि उसे टिकल कर रहे हैं हम, तो ये उसका रीज़न नहीं है, जो मैंने बताया वो रीज़न है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। Next, why dog hump. ये काइंड ऑफ एम्बेरसमेंट लगता है कई बार कि अगर आपका Dog ब्रीड आपके ऊपर हम्प करना स्टार्ट कर देता है अचानक, या फिर कोई गेस्ट आए उनके लेग पे हम्प करना स्टार्ट कर देता है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड लगता होगा और आपको लगता होगा कि इसका जो मीटिंग का टाइम आ गया है। लेकिन ये जो सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं होती है, ये Dog हम्प अगर किसी टॉय पे कर रहे हो, बेड पे कर रहे हो या आप पे भी कर रहे हो, तो ये उन्हें बताना चाहता है कि यहाँ पे किंग कौन है, किसका रूल चलता है, और उसका जो हक जताने के लिए ये ऐसा करते हैं। तो आप सोच रहे होंगे, अभी आपके मन में सवाल आ रहा होगा ये कभी-कभी अचानक क्यों स्टार्ट कर देते हैं। तो कभी-कभी Dog ओवर एक्साइटेड हो जाता है, या फिर आपकी अटेंशन सीक करने के लिए ये ऐसा करता है, या फिर कई बार एनजाइटी दूर करने के लिए भी Dog ब्रीड्स ऐसा करते हैं। और ये beahviour सिर्फ मेल Dog ब्रीड में नहीं, फीमेल Dog ब्रीड में भी देखा जाता है। अगर आपका Dog ब्रीड किसी भी अचानक गेस्ट आया उनके ऊपर हम्पिंग स्टार्ट कर देता है, तो ये उनका वे हो सकता है हेलो करने का, उनसे ग्रीटिंग करने का। अगर आपको ये एम्बेरस लगता है और आपको डिस्ट्रैक्ट करना है उन्हें, तो उनका फेवरेट थिंग कोई भी टॉय या फिर बॉल दे के आप उन्हें डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं। Number 3, why dog twitch their legs और आइज वाइल स्लीपिंग। कई बार नोटिस किया होगा कि आपका Dog ब्रीड सो रहा हो तो अचानक से पैर हिलाने लग जाता है, रनिंग की मूवमेंट स्टार्ट कर देता है, या फिर ज़ोर ज़ोर से खराटे लेता है। तो ये सब जो एक्शंस वो करता है आपके सामने, वो उनके ड्रीम पे डिपेंड होते हैं। यानी उनके ड्रीम में जो भी हो रहा होता है उस तरह से वो बाहर एक्ट करते हैं। Next, dog sleep on your bed और your clothes. कई बार आपने देखा होगा कि Dog ब्रीड उसके बेड को छोड़ के आपके बेड पे आके सो जा रहा है बार बार, या फिर आपके क्लोथ्स पे आके सो जा रहा है बार बार। तो इसका मतलब होता है वो आपसे प्यार करता है, आपके पास हमेशा रहना चाहता है। क्योंकि आपके जो क्लोथ्स होते हैं या फिर बेड्स होते हैं उसमें आपके सेंट मार्क्स होते हैं, तो Dog ब्रीड को ऐसा लगता है कि वो आपके पास ही सो रहा है और आपके पास ही रहना चाहता है। Number 4, dog Staring at you intensely. कई बार Dog ब्रीड आपकी तरफ इस तरह से देखते हैं कि आपको भी इतना क्यूट लगते हैं वो कि पूछो मत। Dog अचानक से आपकी तरफ देखने लग जाते हैं और आपको घूरते लगते हैं। तो इसका मतलब क्या है, वो चाहते क्या है, आप कई बार समझ नहीं पाते। तो कई बार अगर आप उन्हें जो लीश होती है उनकी वो पिकअप करके उन्हें बाहर घुमाने ले जाना चाहते हो तब वो ऐसा देखते हैं, या फिर आपके कमांड का वेट कर रहे होते कि आप कुछ बोले और वो करे। जैसे कि अगर आप सीट बोलो तो वो बैठ जाए और उसको ट्रीट मिल सके। और कई बार ये जो स्टेयरिंग का परफॉर्म करते हैं वो इसलिए भी करते हैं कि उनको भूख लगी होती है और आप खाना खा रहे होते हो तो आपको घूरते हैं वो इस तरह से कि आप उन्हें खाना दे दो। साथ साथ कई बार Dog ब्रीड ये नॉर्मली भी करते हैं स्टेयरिंग करना, क्योंकि उनको ये आपकी तरफ लव जो होता है यानी प्यार जो होता है वो जताना होता है। Next, hunching over. कई बार नोटिस किया होगा आपने कि आपका Dog ब्रीड हंचिंग कर रहा है, यानी अगर आप किसी फेवरेट चीज़ होगी आपकी उससे टूट गई होगी या फिर कुछ ऐसी चीज़ होगी जो उसने फाड़ दी होगी और आप उसे डांट रहे हो तो वो नीचे की तरफ मुंडी कर देगा और थोड़ा सा डरा डरा सा रहेगा। ऐसा करके Dog आपको बताना चाहता है कि वो आपसे स्मॉल है और कई बार अब्यूज़ होने पे, स्कोल्डिंग होने पे या फिर अटैक होने पे भी Dog ऐसा परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट, ब्रिंगिंग their toy और फेवरेट थिंग टू you. कई बार Dog उनका टॉय या फिर उनका जो फेवरेट खिलौना हो गया वो आपके पास ले आते हैं। ये एक साइन है कि आपका Dog ब्रीड आपसे काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है। साथ साथ ये कई बार आपका Dog ब्रीड आपका अटेंशन ग्रैब करने के लिए या फिर आपके साथ खेलने के लिए ऐसी परफॉर्म करता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ थे Strange behaviour जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई। ऐसे ही कई सारे और है। अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं मुझे। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.